हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम बनाएँगे कॉर्न चीज़ कबाब। तो यहाँ मैंने सफल जैसे कॉर्न आते हैं मार्केट में, उनका इस्तेमाल किया है और आलू बॉईल कर लिए थे मैंने पहले से, उनका इस्तेमाल किया है। और मैंने यहाँ पर प्याज, हरी मिर्च, अदरक बारीक बारीक काट के रखा हुआ, इनका हम इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए एक कढ़ाई लेते हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद में मैंने हरी मिर्ची, अदरक, प्याज को डाल के अच्छे से भूनेंगे। जब तक हमारा प्याज भुन रहा है, जब तक मैं अमूल चीज़ जो क्यूब आते हैं इनको मैं ग्रेट कर लेता हूँ। तो यहाँ मैंने अमूल चीज़ को कद्दूकस कर लिया है और उसके साथ ही जो कॉर्न मैंने मार्केट से मंगाया था उनको मैंने बॉईल कर लिया है और बॉईल करने के बाद इनको मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है। यहाँ हमारा प्याज भुन चुका है, देखिए लाइट ब्राउन हो चुका है और इसमें हम डालेंगे आलू जो मैश किया हुआ है उसका इस्तेमाल हम करेंगे। ये आलू अच्छे से मैश करना है जिसमें इसमें कोई गांठ ना रहे, अन्यथा आपकी टिक्की अच्छी नहीं बनेगी। और इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है। इसके साथ हमने डाला इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला डाल दिया है, ये देखिए। एक चटपटा मसाला मुझे इसे बनाना है, बन के हमारा तैयार होगा। और इसमें मैंने थोड़े से डाले हैं कॉर्न साबुत, दिखने के लिए कि टिक्की जब हम फ्राई करेंगे तो एक साबुत दाना दिखेगा, एक अलग टेस्ट आता है। आप चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं साबुत, पूरा अच्छे से मिक्सी में पीस के डालेंगे बाद में बचा हुआ। और यहाँ पे मैंने चीज़ जो हमारे कद्दूकस किया था उसको मैंने ऐड कर दिया है। और चीज़ को कद्दूकस करने के बाद में मैंने हरा धनिया जो हमारे पास था उसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसके साथ मैंने डाला थोड़ा सा थाइम, थोड़ा सा ऑर्गेनो। आप चाहें तो मिक्स हर्ब से डाल सकते हैं। यहाँ पर थाइम ऑर्गेनो मैंने अलग अलग यूज़ किया है। और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स चटपटा स्वाद लाने के लिए मैंने इसमें ऐड किया है। आप चटपटा कम खाते हैं तो आप ना भी डालें तब भी चलेगा। और इसके साथ मैंने थोड़ा सा मैं ऐड किया है ब्रेड क्रम, जिससे हमारी टिक्की है जो कबाब है एक क्रिस्पी बन के निकलेगा और अंदर से हमारी क्योंकि चीज़ पड़ा हुआ है तो सॉफ्ट रहेगी। यहाँ मैंने जो बचा हुआ हमारा जो कॉर्न था मैंने उसको मिक्सी में अच्छे से पीस करके इसमें मैं ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिलाना है, एक अच्छा हमारा चटपटा मसाला बन के तैयार होगा। अच्छे से मैश कर लिया, मैश करना है, इसको अच्छे से मिला लेना है जिससे जो हमारे मसाले डाले हुए हैं अच्छे से मिल जाए। चटपटा मसाला बन के हमारा तैयार हो चुका है। और अब हम इनके कबाब का शेप देंगे। तो यहाँ मैंने कबाब का शेप दे दिया है, ये देखिए।
एक नया लुक आ रहा है देखने में, जो हमने कॉर्न साबुत डाले थोड़ा सा तो उसका एक नया लुक दिख रहा है, साबुत साबुत कॉर्न। लगता है कि हाँ हम कॉर्न का कबाब खा रहे हैं, कॉर्न चीज़ कबाब है ये असली में। और इसको जब हम फ्राई करेंगे तो अंदर से चीज़ हमारा जो होता है वो सॉफ्ट रहती है और बाहर से ब्रेड डाला हुआ है तो क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो चलिए इसको भी और हम क्रिस्पी करने के लिए थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर का घोल बनाया हुआ है, इसमें वो इसमें हम इसे डिप करेंगे कबाब को और उसके बाद हम ब्रेड क्रम ऊपर से रैप करेंगे, अच्छे से लपेटेंगे। यहाँ मैंने इसको अच्छे से लपेट लिया है और इसको मीडियम हीट में इसको फ्राई कर लेना है, जिससे हमारा टिक्की कबाब बन के अच्छा सा तैयार हो जाएगा। ये हमारा कबाब बन के तैयार हो चुका है। Thank you for watching.